चटपटा खाना हम सभी को पसंद होता है, चाहे वो स्नैक्स हो, फास्ट फ़ूड हो या फिर सब्ज़ी हो। लेकिन वही चटपटी चीज़ अगर चटपटी होने के साथ साथ हेल्दी हो तो उसे खाने का मज़ा दुगना हो जाता है। तो आज मैं आपके लिए टमाटर से बनी हुई एक ऐसी ही चटाकेदार रेसिपी लेकर आई हूँ। ये एकदम ट्रेडिशनल और स्वाद में बहुत ही नई रेसिपी है, जिसे आप एक बार बनाकर इसे पंद्रह दिन तक इंजॉय कर सकते हैं।
तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आपका एक लाइक हर रोज़ मुझे मोटिवेट करता है ज़्यादा से ज़्यादा रेसिपी आपके साथ शेयर करने के लिए। और वीडियो के आखिरी में कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी। नमस्कार, मैं Anuradha Dubey momsmagic tastyfood में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं।
तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए टमाटर। मार्केट में टमाटर दो तरीके के मिलते हैं, आपके पास जो भी हो आप उससे इसे बना सकते हैं। यहाँ पे आप एक बात का ध्यान रखें कि जब आप इस रेसिपी को बनाएँ तो जो भी आप टमाटर लें, बहुत ज़्यादा पके हुए या बहुत ज़्यादा पिलपिले टमाटर हमें इस रेसिपी में नहीं चाहिए। अब हम यहाँ पे गैस के ऊपर रखेंगे किस तरीके की जाली, और अगर आपके पास इस तरीके की जाली नहीं है तो आप इस टमाटर को कुकर में भी भून सकते हैं। ध्यान रहे कि आपको कुकर का ढक्कन नहीं लगाना है। तो सारे टमाटर को हमने जाली के ऊपर रख दिया है और इस तरीके से घुमा घुमा कर हम इस सारे टमाटर को भून लेंगे। इस तरीके से बनी हुई इस रेसिपी का बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग फ्लेवर आता है। तो बातों बातों में हमने सारे टमाटर को भून कर तैयार कर लिया है। अब हम सारे टमाटर को एक प्लेट में निकाल कर रख लेंगे और इसे अच्छी तरीके से ठंडा होने देंगे। अब हम यहाँ पे भूनेंगे इसी के ऊपर लहसुन और मिर्ची। छिलके के साथ ही हम लहसुन के बंच को इस जाली के ऊपर रख देंगे और चार से पाँच हरी मिर्च भी इसके ऊपर रख देंगे। लहसुन और मिर्ची को भुनने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है, ये दो से तीन मिनट में ही भूनकर तैयार हो जाते हैं। तो ये लीजिए, लहसुन को भी हमने भून लिया है। तो अब हम इन सारी चीज़ों को एक प्लेट पर निकाल कर रख लेंगे। तो थोड़ी देर के बाद जो हमारा टमाटर है वो अच्छी तरीके से ठंडा हो चुका है, तो हम इसके सारे छिलके को उतार लेंगे। अगर आप चाहें तो इस टमाटर को धोकर इसके छिलके को उतार सकते हैं, लेकिन हमें इस रेसिपी में स्मोकी फ्लेवर चाहिए तो हम इस टमाटर के छिलके को इसी तरीके से उतारेंगे। और आप देख सकते हैं कि जो हमारा टमाटर है बहुत ही अच्छी तरीके से पका हुआ है। और इसी तरीके से हम लहसुन और मिर्ची के छिलके को भी उतार लेंगे। तो मिर्ची, टमाटर और लहसुन के छिलके को हमने यहाँ पे उतार लिया है। और अब हम क्या करेंगे कि जो टमाटर के पीछे वाला हिस्सा है वो थोड़ा सा कड़क होते हैं तो इसे हम काट कर निकाल देंगे। मैंने यहाँ पे इस रेसिपी को आपको दिखाने के लिए सिर्फ पाँच टमाटर से बनाया है। अगर आप इसे ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं तो आप इसे ज़्यादा क्वांटिटी में बनाकर रख सकते हैं। ये पंद्रह से बीस दिन तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता और आप इसे किसी भी स्नैक्स के साथ या फिर रोटी, चपाती, पराठा किसी के साथ भी परोस सकते हैं।
तो सारे टमाटर को हमने इस तरीके से कट कर लिया है और आप देख सकते हैं कि कितना जूसी है हमारा टमाटर। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है किस तरीके का चॉपर। आप इसे मिक्सी में पीस कर या फिर चाकू छुरी से भी काट कर इसे बना सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे किस तरीके से मोटा मोटा कटा हुआ प्याज। तो हम इसमें डालेंगे बहुत सारी हरी धनिया। चॉपर को बंद कर देंगे और इसे अच्छी तरीके से चॉप कर लेंगे। यहाँ पे हम इसे चटनी के लिए यूज़ कर रहे हैं तो इसके लिए हम इसे बहुत ही बारीक चॉप करके तैयार करेंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं कि काफ़ी बारीक चॉप होकर तैयार हुआ है। और अब हम इसमें डालेंगे जो हमने टमाटर को काट कर रखा हुआ है। अगर आप चाहें तो इसे पाव भाजी मैशर से भी मैश कर सकते हैं, लेकिन इस तरीके से करने से ये काफ़ी अच्छी तरीके से मिक्स हो जाता है और टमाटर भी काफ़ी बारीक हो जाता है। और ये लीजिए, हमारी टमाटर की स्मोकी चटनी बनकर तैयार हो चुकी है। आप यहाँ पे इस तरीके से इसे एक देसी स्मोकी सालसा भी बोल सकते हैं, जो कि स्वाद में काफ़ी बेहतरीन होता है। आप इसे नाचो, बटाटा चिप्स या किसी भी स्नैक्स के साथ आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। लेकिन रुकिए, अभी यहाँ पे ये पूरी तरीके से तैयार नहीं है। अभी हमें इसमें थोड़ी सी चीज़ों को और मिलाना है। तो इसमें अब हम डालेंगे भुना हुआ जीरा पाउडर। थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। आप यहाँ पे चाहें तो कलर और थोड़ा सा तीखापन और लाने के लिए आप इसमें लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं, क्योंकि सर्दियों में चटपटा और तीखा खाना सभी को बहुत पसंद होता है। तो आप जितना तीखा खाना पसंद करते हैं, आप उतना तीखा इसमें ऐड कर सकते हैं। और आप यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारे टमाटर की स्मोकी चटनी है, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुई है। और इतनी टेस्टी बनती है कि आप इसे रोटी, पराठा, नान, पूरी किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। और एक बार बनाकर रख लें, आप इसे पंद्रह से बीस दिन तक इंजॉय कर सकते हैं। जितनी ये चटनी पुरानी होती जाती है, उतना ही इसका टेस्ट बढ़ता जाता है। और ये इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है कि बच्चे हो या बड़े सभी को पसंद आती है। बहुत ही पुरानी रेसिपी है, लेकिन स्वाद बिल्कुल नया है और टेस्ट के साथ साथ काफ़ी हेल्दी भी है। तो इस तरीके से आप नई नई रेसिपी को ट्राई करें और अपनी फैमिली के साथ इसे इंजॉय करें।
अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो उस सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाना ना भूलें, क्योंकि वो बिल्कुल फ्री है। और अगर आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आई हो तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।
प्लीज़ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।